शिक्षक साथियों, जैसा कि आप सभी परिचित हैं कि 15 दिसंबर से उत्तर प्रदेश के माध्यमिक विद्यालयों में कार्यरत शिक्षकों को दीक्षा ऐप पर निष्ठा ट्रेनिंग शुरू हो चुका है। तो निष्ठा ट्रेनिंग के दो मॉड्यूल जारी हो चुके हैं, जो 31 दिसंबर, हाँ जी 31 दिसंबर उसका एंड डेट है, यानी 31 दिसंबर तक वो ट्रेनिंग जो है हम लोगों को कंप्लीट कर लेनी है। तो दो मुख्य रूप से वो ट्रेनिंग है। पहला जो मॉड्यूल है वह है पाठ्यचर्या और समावेशी कक्षा, और दूसरा मॉड्यूल है पठन पाठन और मूल्यांकन में सूचना प्रौद्योगिकी तकनीकी की भूमिका। तो ये दो ट्रेनिंग है और आप लोगों को 31 दिसंबर तक ये दोनों ट्रेनिंग कंप्लीट करनी है। इस ट्रेनिंग में सर्टिफिकेट पाने के लिए कम से कम आपको 70 प्रतिशत प्रश्नों के जवाब देने होंगे। पूरी ट्रेनिंग खत्म होने के बाद एक मूल्यांकन होता है और उस मूल्यांकन में आपके सामने 20 प्रश्न रखे जाते हैं और 20 प्रश्न में से कम से कम 14 प्रश्न जब आप सही करेंगे तभी आपको वो सर्टिफिकेट अवार्ड होता है। तो ये थोड़ा सा कठिन होता है। कई हमारे शिक्षक साथी हमसे बार बार कह रहे थे कि एक वीडियो इस पे भी बनाए, बहुत समस्या हो रही है, तो उनके लिए एक वीडियो मैंने लाया है। सबसे पहले आप दीक्षा ऐप ओपन करेंगे और उसमें सर्च करिएगा U P S E C. U P से तात्पर्य है उत्तर प्रदेश, एस ई सी से मतलब है सेकेंडरी। तो उत्तर प्रदेश माध्यमिक विद्यालयों के शिक्षकों के लिए जो ट्रेनिंग के जो दो मॉड्यूल हैं, आपके दोनों मॉड्यूल जो हैं जो है सर्च करते ही सामने आ जाएंगे। तो हम आज जानेंगे पाठ्यचर्या और समावेशी कक्षा, इस पे हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो आइए इसको हम लोग देखते हैं। जब इसको खोलेंगे सबसे नीचे जाएंगे आप मूल्यांकन पे, मूल्यांकन क्लिक करेंगे तो आएगा मूल्यांकन स्टार्ट अगेन या स्टार्ट, ऐसे आएगा। तो आप उसको ओपन जैसे ही करेंगे तो आपके ओपन करते ही प्रश्न खुलने शुरू हो जाते हैं। तो पहला प्रश्न, जैसे सबके अलग-अलग प्रश्न जो है उसका क्रम बदल सकता है, एक दो प्रश्न नए भी आ सकते हैं, लेकिन ये पूरा वीडियो देखेंगे तो कम से कम इतना तो है कि बीस, बीस हम बताएंगे, उसमें से आपको चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह ऐसे प्रश्न सही हो जाएंगे आपके। तो पहला प्रश्न है कि राम दृष्टिबाधित छात्र है, निम्नलिखित में से कौन सा अभिविन्यास और गतिशीलता प्रशिक्षण के लिए सबसे उपयोगी होगा? तो इसका उत्तर होगा स्कूल भवन के स्पर्श नक्शे। दूसरे प्रश्न की बात करें तो दूसरा प्रश्न है कि समान विकलांगता वाले दो बच्चों को कक्षा में शिक्षक द्वारा किसी भी हस्तक्षेप की आवश्यकता नहीं होगी। तीसरे प्रश्न में आए, आकलन का वास्तविक उद्देश्य क्या है? तो सीखने में अंतर की पहचान करें और आवश्यक सहायता प्रदान करें। इसके बाद प्रश्न आता है, निर्धारित समय में कवर की जाने वाली विशिष्ट कक्षा के लिए किसी विषय में शामिल किए जाने वाले विषयों या विषयों की रूपरेखा कहलाती है पाठ्यक्रम। अगला प्रश्न है, स्कूली पाठ्यक्रम की प्रमुख चिंता क्या है? बच्चों का समग्र विकास। अगला प्रश्न है, सीखने के प्रतिफल छात्रों की मदद करते हैं और कई चीज़ें इसमें ऑप्शन दिएगा वन टू थ्री फोर, तो जो आ, जो उसका उत्तर आएगा ना वो उत्तर होगा दूसरा, तीसरा और चौथा। अगला प्रश्न है कि भारत में शिक्षा पर दूसरी राष्ट्रीय नीति तैयार की गई थी किस वर्ष? तो उन्नीस सौ छियासी। अगला प्रश्न आएगा, एन ई पी 2020 स्कूली शिक्षा की मौजूदा टेन प्लस टू डिजाइन किसमें बदलने की प्रस्ताव देता है? तो five plus three plus three plus four. अगला प्रश्न आएगा, गैर वैकल्पिक संचार प्रणाली मदद करती है इन बच्चों के साथ संवाद स्थापित करने में, बच्चे विकलांग या बिना विकलांग वाले बच्चे। अगला प्रश्न है, पाठ्यचर्या के तत्वों की व्यवस्था को किस रूप में जाना जाता है? पाठ्यचर्या प्रारूप। अगला प्रश्न आएगा, निम्नलिखित में से कौन सा एनसीएफ 2005 का मार्गदर्शक सिद्धांत नहीं है? पाठ्यचर्या पुस्तक केंद्रित है। सामाजिक रूप से वंचित समूह एसडीजी से संबंधित बच्चों को शामिल करने के लिए इनके लिए निम्नलिखित में से क्या फायदेमंद नहीं होगा? यूनिफॉर्म। अगला प्रश्न देखिए, स्कूल पाठ्यक्रम किसकी संस्कृति को दर्शाता है? समाज। समावेशी कक्षा के निर्माण के लिए निम्न में से कौन सा महत्वपूर्ण नहीं है? माता-पिता का सहयोग। एक पाठ्यक्रम, इसका उत्तर होगा इसे सभी पाठ्य पुस्तकों को विकसित करने के बाद विकसित किया जाता है। अगला प्रश्न है, समावेशी कक्षा कक्षा में विविधता का जश्न मनाता है। अगला प्रश्न, पाठ्यचर्या निर्माण की प्रक्रिया में पाठ्यक्रम को किसके बीच रखा जाता है? एनसीएफ और पाठ्यपुस्तकें। निम्नलिखित में से कौन सा कथन पाठ्यचर्या के लिए मान्य नहीं है? यह भारत में विभिन्न स्तरों पर शिक्षा के लिए दृष्टि प्रदान करता है।
अगला प्रश्न, बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार आरटीई अधिनियम प्रदान करता है कि प्रत्येक बच्चे को पड़ोस के स्कूल में मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार होगा। छः से चौदह वर्ष की आयु और प्रारंभिक शिक्षा पूरी करने के बीच। अगला प्रश्न, बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार आरटीई अधिनियम कब अधिनियमित हुआ और कब से या कौन से वर्ष में लागू किया गया? इसका जवाब होगा वर्ष 2009 में अधिनियमित किया गया और और अप्रैल 2010 से लागू हुआ। अब देखिए, हमने ये जो किया है 20 प्रश्न अटेम्प्ट किया है और इसमें से जो है सत्रह नंबर मिले हैं, यानी यानी तीन गलत हो गया है, बीच में कहीं मिस्टेक हुआ होगा, मुझे ध्यान नहीं है, लेकिन आप कम से कम ऐसा तो है कि सत्रह प्रश्न करेंगे तो ये चौदह से ज़्यादा हो गया। चौदह से ज़्यादा का मतलब कि आपको सर्टिफिकेट अवार्ड होगा, बस इससे मतलब है। इसके बाद जो है दूसरा मॉड्यूल का जो मूल्यांकन है, जो प्रश्नोत्तरी है, उसका भी जवाब लेके आऊँगा, तो वो जवाब आपको पूरा कंप्लीट मिलेगा। बीस के बीस प्रश्न मेरे सही थे उसमें, तो आप उसको ज़रूर देखिएगा। ओके, धन्यवाद।